नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में OnePlus Nord C5G vs Realme X7 Max का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले है इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Nord C5G में 6.27 इंच जबकि Realme X7 Max में 6.24 इंच की लेंथ मिलती है जोकि Nord C5G से कम है विट की बात करें तो Nord C5G में 2.89 इंच जबकि Realme X7 Max में 2.89 इंच की विट मिलती है जोकि सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो Nord C5G में 0.31 इंच जबकि Realme X7 Max में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है जोकि Nord C5G से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो नौज से 5G में 170 ग्राम्स जबकि Realme X7 Max में 179 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जोकि नौज से 5G से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो नौज से 5G में Fluid AMO LED जबकि Realme X7 Max में Super AMO LED की डिस्प्ले मिलती है आस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फोन में सेम ही 6.43 इंचर्स मिलती है डिस्प्ले रेशियो दोनों फोन में सेम ही 1080 by 2400 मिलता है स्क्रीन टू बोडी रेशियो 9 से 5G में 85.31 प्रतिशत जबकि Realme X7 Max में 85.92 प्रतिशत मिलता है बात करें पीपी आइडेंसिटी की तो दोनों फोन में सेम ही 409 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेश्टाएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो 9 से 5G में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की वाइड अंगल प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा, मोनो कैमरा देखने को मिलता है और Realme X7 Max की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, wide angle camera, macro camera देखने को मिलता है बात करें वीडियो camera की तो 9 से 5G में 9 different type के features मिल जाते हैं और Realme X7 Max की बात करें तो उसमें 8 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो दोनों phone में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 6 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो 9 से 5G में Adreno 619 जबकी Realme X7 Max में Mali G77 MC9 मिलता है चिप सेट की बात करें तो 9 से 5G में Qualcomm Snapdragon 750G और Realme X7 Max में MediaTek Dimensity 1200 MT6893 मिलता है बात करें RAM की तो दोनों phone में सेम ही 8 GB मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों phone में सेम ही 128 GB मिलती है expandable memory दोनों phone में नहीं है operating system दोनों phone में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों phone में 4500 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो दोनों phone में सेम ही 3 colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो price दोनों phone की सेम ही 24,999 रूपीज है दोस्तों अब बात करते हैं plans and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो OnePlus Nord से 5G में 7 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Realme X7 Mac की तो उसमें 6 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है फायदे बात करें है result की तो display में दोनों phone सेम ही है main camera में दोनों phone सेम ही है front selfie camera में दोनों phone सेम ही है performance में Realme X7 Mac आगे है internal memory में दोनों phone सेम ही है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे phone को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Mi 10i है जो की 23,978 रुपे में मिलता है दुसरा Samsung Galaxy F62 है जो की 18,499 रुपे में मिलता है तीसरा OnePlus 9R है जो की 49,999 रुपे में मिलता है और लास्ट competitor phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M42 5G है जो की 23,999 रुपे में मिलता है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना